Hello and welcome you all. कैसे हैं आप सभी लोग दोस्तों? You all are here at the India's Unacademy, India's largest online learning platform, that is one and only Unacademy, right? और अनअकैडमी के आप UPSC चैनल पर मुझे देख रहे हैं दोस्तों, और मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो चैनल है इसको आप लोग जल्दी से, जिसने सब्सक्राइब नहीं किया हो वो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले दोस्तों, और जिसने इसको सब्सक्राइब कर लिया है वो अपने कमेंट ज़रूर दे, आपके कमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ये है दोस्तों इंडिया की बेस्ट टीम जो अनअकैडमी पर आप देखते हैं। चलिए दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में, और आज के जो क्वेश्चंस होंगे उनके बारे में आप लोग देखेंगे कि जो करंट में रिसेंटली क्वेश्चंस रहे उनकी बात करेंगे, right. This is me doctor Bharat Kumar Rajak, जैसे कि मैं आपको कई बार बता चुका हूँ। एंड दोस्तों I am I am your educator, I am taking the class of current affairs and economy. दोस्तों आप लोगों को अब current affairs और economy से डरने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए दोस्तों, ऑल इंडिया रैंक 2000 एंड आ, इसमें ऑल इंडिया रैंक सेकंड दोस्तों अनअकैडमी ने दिया है इस बार, and I heartily congratulations to Jagriti Awasthi. Okay, तो अगर हम लोग बात करें दोस्तों, टॉप 20 में 7 लर्नर्स अनअकैडमी के हैं, टॉप 100 में 21 से 100 में 20 लर्नर्स और 101 से 761 में 142। टोटल अनअकैडमी ने 169 सिलेक्शंस दिए हैं दोस्तों, और स्टिल कंटिन्यू इसमें आपका नाम भी आ सकता है। इस समय हमारे यहाँ जो सबसे बढ़िया ऑफर चल रहा है दोस्तों वो है स्पेशल प्राइस वीक सेलिब्रेट कर रहे हैं, 10% डिस्काउंट। जो कोर्स दोस्तों 49,000 का था वो सिर्फ 40,000 में आप लोग सेव कर सकते हैं इस समय 9,405 रुपीज़, राइट ना। अगर दोस्तों हम लोग बात करते हैं, अगर इसके बाद भी आप मेरा कोड लगाएंगे BKR10, तो this is a short form of Bharat Kumar, तो BKR10 code लगाने पर ये आपको मात्र दोस्तों 40,000 का भी 10% एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा। तो इस कोड को जरूर याद रखिए BKR10। Okay, so BKR10 आपको कोड याद रखना है। चलिए नेक्स्ट आगे चलते हैं। देखिए इस, इस समय इस बार जो थर्ड ऑफ अक्टूबर को अनअकैडमी का जो UPSC कॉम्बैट है, जो एक स्कॉलरशिप टेस्ट है, इसमें दोस्तों ज्योग्राफी का कॉम्बैट होने जा रहा है, और ये एंड्रॉयड एप्लीकेशन ओनली, ये जो टेस्ट है ये सिर्फ एंड्रॉयड एप्लीकेशन पर चलता है। जो हमारे ज्योग्राफी के मेंटोर हैं दीपांशु सिंह, सुदर्शन गुजर, अनिरुद्ध अग्रवाल, अजीत तिवारी, रोहित लोधा, दोस्तों इन्होंने ये टेस्ट प्रिपेयर किया है। इसमें आपको 50 क्वेश्चन दिए जाएंगे, 60 मिनट आपके पास होंगे। स्कॉलरशिप 4 करोड़ के पूल में आपका भी नंबर है, और इनवाइट कोड आपको याद रखना है BKR10। So this is my invite code दोस्तों। चलिए आज का हम लोग क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। दो टाइप के कोर्सेज हैं, प्लस और आइकॉनिक। कोड की बारी आएगी तो Bharat Kumar का शॉर्ट फॉर्म BKR10। अगर आपको लगता है कि मैं आपका एक ऐसा एडुकेटर हूं जो आपको मेरे इस कोड को यूज़ करना चाहिए, तो आप डेफिनेटली इस कोड को यूज़ करेंगे, राइट। चलो दोस्तों, अगर हम लोग चलते हैं और आज का सवाल देखते हैं आज का। ये देखिए दूसरा सवाल देखिए, यहाँ से शुरू करेंगे। पहला सवाल मैंने स्किप कर दिया है, दूसरा सवाल है आज का, with reference to Ellora caves. आप लोगों ने एलोरा केव्स के बारे में पढ़ा होगा, तो with reference to Ellora caves consider the following statements. Ellora caves से रिलेटेड आप लोगों को ये स्टेटमेंट बताना है। पहला स्टेटमेंट है these caves belong to sixth से लेकर टेंथ सेंचुरी। जो एलोरा केव्स हैं वो सिक्स्थ से लेकर टेंथ सेंचुरी तक की केव्स हैं। दूसरा ऑप्शन है it has sanctuaries devoted to Buddhism. दोस्तों ये जो सेंचुरीज थी ये बुद्धिज्म, हिंदुइज्म और Jainism at one place, right. Sanctuaries यहाँ पर देखने को मिलती हैं दोस्तों। इसमें एक ही स्थान पर बौद्ध धर्म, हिंदू धर्म और जैन धर्म को समर्पित एक अभ्यारण्य अभ्या अभयारण्य है। मतलब दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को अजंता एंड एलोरा में तीनों चीज़ें एक साथ देखने को मिलती हैं। तो चलिए आप लोग अपना करेक्ट ऑप्शन बताइए क्या है। और दोस्तों ये आप लोगों के लिए एक प्रीमियर क्लास करी गई है और जिसमें आप लोग बहुत सारे आपकी क्लास मिस ना हो और आप रेगुलर देख पाएँ। तो इसके अगर आपको करेक्ट स्टेटमेंट बताने तो दोनों स्टेटमेंट हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। अगर हम लोग बात करते हैं अजंता एंड एलोरा केव्स की, तो दोस्तों जो by the both the statements are correct. Dating back छः से लेकर दस सेंचुरी तक हमने देखा कि एलोरा केव्स और कंप्राइजेस थर्टी फोर मोनेस्ट्रीज दोस्तों and temples exhibited side by side in the wall of high basalt cliff. दोस्तों थर्टी फोर मोनेस्ट्रीज और टेम्पल्स यहाँ पर खुदाई हुई निकले, तो हमने देखा कि सिक्स्थ से टेंथ सेंचुरी तक एलोरा केव्स देखने को मिलती हैं जहाँ पे मोनेस्ट्रीज होती हैं। इनके अलावा यहाँ पर architectural marble, the heritage site also embodies the spirit of tolerance as it has sanctuaries devoted to. दोस्तों इसमें तीनों अभ्यारण्य देखने को मिलते हैं, सेंचुरीज मिलती हैं बुद्धिज्म, हिंदुइज्म और जैनिज्म की। तो अगर हम अजंता एंड एलोरा केव्स की बात करें तो अजंता एंड एलोरा केव्स में दोस्तों आप लोग हमेशा याद रखेंगे कि अजंता एंड एलोरा केव्स में दोनों जैनिज्म, हिंदुइज्म एंड बुद्धिज्म, ये तीनों चीज़ें देखने को एक साथ मिलती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर यह रहा, transforming food system for rural prosperity report is released by. दोस्तों transforming food security for rural prosperity ये रिपोर्ट कौन पब्लिश करता है आपको ये बताना है। फाओ पब्लिश करता है, International Fund for Agricultural Development I F A D, World Food Programme इसको करता है, या International Food Policy Research Institute. तो transforming food system for rural prosperity ये रिपोर्ट जारी कौन करता है, रिलीज कौन करता है? और हमेशा UPSC रिपोर्ट इंडिसेस, यहां से एक क्वेश्चन हर साल आता है। इस बार आप टेंथ अक्टूबर को भी देखेंगे और एक क्वेश्चन जरूर आएगा और डेफिनेटली वो हमने अपनी क्लास में कवर किया होगा। तो transforming food system for rural prosperity, ये रिपोर्ट कौन तैयार करता है? तो अगर मैं आंसर बताऊं तो B is the correct answer. कृषि विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय कोष, international fund for agricultural development, इसका काम है दोस्तों एक रिपोर्ट रिलीज करना जिसका नाम है transforming food system for rural prosperity. दोस्तों ये released by the United Nation. ये जो I F A D है, international fund for agricultural development, ये यूनाइटेड नेशन के अंतर्गत आता है और इसी का काम है कि हमारे देश में, आप पूरे वर्ल्ड में interna transforming food system for rural prosperity report publish करना। क्लियर है? आपने दोस्तों रिसेंटली न्यूज में सुना होगा डी सोटो इफेक्ट। ये क्या है डी सोटो इफेक्ट? तो आप लोगों को बताना है कि डी सोटो इफेक्ट किसे कहते हैं। जल्दी से आप लोग बताएंगे डी सोटो इफेक्ट क्या है। ये डी सोटो इफेक्ट दोस्तों, डी सोटो इफेक्ट बताइए आप लोग। पहला ऑप्शन है डी सोटो इफेक्ट के लिए कि डी सोटो इफेक्ट जो है वो slow technological progress due to population growth, इसको बोलते हैं कि डी सोटो इफेक्ट, जनसंख्या वृद्धि के कारण धीमी तकनीकी प्रगति। दूसरा ऑप्शन है आपके पास enhanced thermionic emission in a condensed matter, संघनित पदार्थ में ऊष्मीय उत्सर्जन में वृद्धि, enhanced thermionic emission in a condensed matter. Third option आपके पास है access of global poor to the formal credit system. दोस्तों यही मुझे आंसर मिल गया, आगे मुझे पढ़ने की जरूरत नहीं है। डी सोटो इफेक्ट का मतलब है access to global poor to the formal credit system. दोस्तों फॉर्मल क्रेडिट सिस्टम की जब हम बात करते हैं तो फॉर्मल क्रेडिट सिस्टम का मतलब है कि दोस्तों जो हमारी बैंक्स वगैरह हैं और जो हमारे देश में अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, जो बैंक्स और अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस जितने भी हैं, ये लोग प्रॉपर क्रेडिट फैसिलिटी प्रोवाइड कराएं पुअर पीपल को, so that they can uplift their standard of living. तो डी सोटो इफेक्ट की जब हम बात करते हैं तो इसका मतलब होता है access to global poor to the formal credit system, औपचारिक ऋण प्रणाली तक के तहत वैश्विक गरीबी तक पहुंचना।
डी सोटो इफेक्ट। दोस्तों देखिए, द Soto effect states that global poor working in tiny informal enterprises. दोस्तों जो छोटे छोटे इनफॉर्मल एंटरप्राइजेस होते हैं, जैसे किसी दुकान पे कोई काम कर रहा है, किसी कोई फैक्ट्री में काम कर रहा है जो अनरजिस्टर्ड फैक्ट्री है, are in effect shoot out of the formal credit system. दोस्तों उन लोगों को भी फॉर्मल क्रेडिट सिस्टम होना चाहिए। अगर दोस्तों आप लोग एक लोन लेने जाते हैं, क्रेडिट लेने जाते हैं, तो आप लोगों को इतने आसानी से लोन नहीं मिलता। आप लोगों को इतने आसानी से लोन क्यों नहीं मिलता? क्योंकि आपका कोई फाइनेंशियल रिकॉर्ड नहीं है, आपकी सैलरी कैश में मिलती है। दोस्तों द सो द सोटो इफेक्ट कहता है कि जो ग्लोबल पुअर हैं, जो लोग टाइनी इनफॉर्मल एंटरप्राइज में काम कर रहे हैं, उन्हें फॉर्मल क्रेडिट से जोड़ना चाहिए, उन्हें भी फाइनेंशियल हेल्प करनी चाहिए। तो दोस्तों they are forced to live in poverty हमेशा, क्योंकि उनके पास कोई फाइनेंशियल नीड्स उनकी पूरी नहीं होती। अब अगर ऐसे लोगों के पास कभी क्रेडिट कार्ड नहीं होता तो because of lack of clear property rights make it difficult for them to offer their land assets collateral to banks, right. तो अब दोस्तों अब उनके जो घर हैं, मान लो अब आप गांव वगैरह में घर देखो तो उनकी रजिस्ट्री नहीं होती है, तो इसलिए अब उनके पास कोई प्रॉपर्टी राइट नहीं है, इसलिए वो एज अ कोलेट्रल उसे एसेट के रूप में भी रखकर लोन नहीं ले सकते हैं। तो द सोटो इफेक्ट कहता है कि ऐसे लोगों को फाइनेंशियल हेल्प करनी चाहिए, फॉर्मल क्रेडिट सिस्टम के साथ जोड़ना चाहिए, इसे बोलते हैं सोटो इफेक्ट। याद रखना दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब सोटो इफेक्ट में जैसे स्लम ड्वेलर्स हैं, स्लम ड्वेलर्स हैं, लाइक यहाँ देखिए आप लोग, जैसे स्लम ड्वेलर्स हैं with no formal land title, right. आपने देखा कि जो लोग झुग्गियों में रह रहे हैं, क्या उनकी झुग्गियों की कभी कोई रजिस्ट्री होती है? अब उनके पास कोई लैंड टाइटल नहीं है, उनकी झुग्गी उनकी खुद की नहीं है, बस उन्होंने एक जगह मिली, झुग्गी बना ली, रहने लगे। अब इससे क्या हो रहा है कि इनफॉर्मल सोर्स ऑफ मनी है उनके पास, रास्ते में रेड़ी लगा रहे हैं, गोलगप्पे बेच रहे हैं, हाँ कुछ भी, और नॉर्मल मोमोज बेच रहे हैं, whatever. So that leave her with little और to reinvest in the business, right. Informal source of money है उनके पास, तो बस इतना पैसा वो कमाते हैं कि वो अपनी रोजमर्रा का जीवन जी पाएँ। तो सोटो इफेक्ट कहता है कि इन्हें फॉर्मल बैंकिंग सिस्टम से जोड़ो और दोस्तों फाइनेंशियल इंक्लूजन को इम्प्रूव करो, फाइनेंशियल इंक्लूजन को इम्प्रूव करो, वित्तीय समावेशन कि हर एक व्यक्ति का बैंक में अकाउंट हो। बेसिक तौर पर जो इकोनॉमिकली बैकवर्ड हैं, जो इकोनॉमिकली वल्नरेबल हैं उनका।
क्वेश्चन नंबर फाइव आपकी स्क्रीन पर ये रहा, with reference to blue flag certification, बहुत इंपॉर्टेंट है, जरूर आपके एग्जाम में पूछा जाएगा ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन। तो दोस्तों यहाँ पर जो मैं आप लोगों को ये जो सेशन कराता हूँ इसका उद्देश्य आप लोगों को मुझे लगता है बिल्कुल क्लियर हो चुका है। इसका उद्देश्य है कि एक भी करंट से रिलेटेड आर्टिकल नहीं छोड़ना। मैंने आपको ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन बताया था कि वे ओशन बीचेस जहाँ पर हाँ बिल्कुल क्लीनेस्ट बीच जो होते हैं उन्हें ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन मिलता है। दोस्तों केरल में और तमिलनाडु को इस बार दिया गया। तो अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन है, it is awarded by non profit organisation called Foundation for Environment Education. जो ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन है, पहला ऑप्शन है हमारा कि अवॉर्डेड बाय एक एनपीओ है, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, जिसका नाम है F E E, Foundation for Environment Education, ये देता है। Recently Palolem beach of Goa received blue flag certification. नहीं दोस्तों, ये स्टेटमेंट गलत है, राइट। तो अगर हम रिसेंटली बात करते हैं दोस्तों, तो अगर हम गोवा के बीच की बात करें तो गोवा के किसी भी बीच को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन नहीं दिया गया। रिसेंटली दो बीचेस हैं हमारे हिंदुस्तान के, दो बीचेस हैं, उन्हें रिसेंटली ये अवार्ड दिया गया। रिसेंटली दो बीचेस में आ, कोवलम बीच तमिलनाडु का है, कोवलम बीच ध्यान समझना तमिलनाडु का, और इसके अलावा एडन बीच, एक एडन बीच है, और एडन बीच कहाँ का है? पुडुचेरी। तो अभी रिसेंटली एडन बीच पुडुचेरी और कोवलम बीच तमिलनाडु, इनको अभी रिसेंटली दिया गया। और टोटल भारत में जो ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन बीचेस हैं वो हो चुके हैं टेन। पहले ऑलरेडी एट थे, दो को अभी अभी दिया गया है कुछ दिन पहले। तो दोस्तों याद रखना, पहला पॉइंट तो ये सीख लिया, और दूसरा ये F E P, F E E foundation of and foundation for environment education, एक एनपीओ है वो उसे मिला है। पोले, पो, पेलोलम बीच तो लिस्ट में ही नहीं है। गोवा के किसी भी बीच को नहीं दिया गया ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन। चलिए आइए, तो इसका स्टेटमेंट पहला ही करेक्ट स्टेटमेंट सिर्फ पहला है। ये देखिए आपके सामने स्टेटमेंट रहा, स्टेटमेंट वन इज करेक्ट। जो ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन है one of the sustainable boating tourism operators and दोस्तों voluntary eco level award to the beaches marines and दोस्तों ऐसे जगहों को दिया जाता है जो क्लीनेस्ट हैं। रिसेंटली मैंने कहा कोवलम तमिलनाडु का बीच है और एडन पुडुचेरी का, इसको दिया गया और टोटल टेन हो गए। गोल्डन बीच है उड़ीसा का।
शिवराजपुर बीच है गुजरात का, golden beach Orissa, Shivrajpur beach Gujarat. और अगर आप देखेंगे दोस्तों कि जो, हाँ ये देखिए दो नए बीच जोड़े गए, जैसे मैंने आपसे कहा Kovalam beach Tamil Nadu, Eden beach Puducherry. इसके अलावा कर्नाटका के दो बीचेस हैं जिनको ये मिला है, कासरकोड और पडुबिद्री, पडुबिद्री। आंध्र प्रदेश का है दोस्तों ऋषिकोंडा, दीव का है गोगला, गोगला एंड कप्पड़ बीच है केरल का। अंडमान एंड निकोबार दोस्तों राधानगर बीच। तो इस बार तमिलनाडु और पुडुचेरी भी इसमें ऐड हो गए इसकी लिस्ट में। चलो प्रोजेक्ट फुलवाड़ी पता होना चाहिए क्या है दोस्तों। प्रोजेक्ट फुलवाड़ी पढ़ाया था मैंने, याद करो एक। दोस्तों अगर आप लोग मेरे CNA देखते हैं रोज, current news analysis, तो ये सारे के सारे क्वेश्चंस आप बहुत स्मूथली टिक कर देंगे, क्योंकि मैं डेली 9 पीएम पर आप लोगों के सामने current news analysis पर चर्चा करता हूं और उस दिन की जितनी भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ रही है उस दिन और एक दिन पहले भी, तो सारी न्यूज़ आपको कवर करता हूं दोस्तों CNA में। तो मैंने प्रोजेक्ट फुलवाड़ी के बारे में आपको बताया। जल्दी से मुझे पब्लिक कमेंट में लोग बताएंगे, जितने भी बच्चे देख रहे हैं वो ज़रूर बताएंगे क्या मैंने ये सब आप लोग को करवाया या नहीं। प्रोजेक्ट फुलवाड़ी की बात करेंगे दोस्तों, ऑप्शन कह रहा है it is launch by the ministry of women and child development. जो प्रोजेक्ट फुलवाड़ी है ये ministry of women and child development ने लॉन्च किया है। दूसरा, it aim is to address the problem of malnutrition and associated physical and mental development issue of infants. दोस्तों इसका उद्देश्य है कि जो समस्याएं हैं जैसे कुपोषण या कोई भी फिजिकल और मेंटल डेवलपमेंट इश्यूज हैं इन्फेंट्स के, तो प्रोजेक्ट फुलवाड़ी क्या इससे रिलेटेड है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसका सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, पहला स्टेटमेंट गलत है। प्रोजेक्ट फुलवाड़ी की बात अगर हम करते हैं तो ये लॉन्च किया है किसने दोस्तों? Northern Coalfields Limited, right, Northern Coalfields Limited. दोस्तों ये एक सिंगरौली, अगर हम बात करते हैं, मैंने आपको बताया था कि Singrauli, Singrauli based Coal India arm है दोस्तों, कोल इंडिया की एक आर्म है, मतलब कोल इंडिया की एक सब्सिडरी कंपनी मान लो, जो काम करती है दोस्तों ये मिनिस्ट्री ऑफ कोल के अंतर्गत, मिनिस्ट्री ऑफ कोल के अंतर्गत। तो उसने प्रोजेक्ट फुलवाड़ी लॉन्च किया है। ये दोस्तों जैसे एक सीएसआर होता है, Corporate social responsibility. Corporate social responsibility का मतलब है कि दोस्तों जो कोई कंपनी है वो एक सोसाइटी में है, सोसाइटी के लोगों के द्वारा चल रही है, सोसाइटी के लोगों के लिए चल रही है, तो अगर उसके द्वारा कोई एनवायरमेंटल पॉल्यूशन हो रहा है, उसके द्वारा कोई हार्मनेस हो रही है लोगों को, तो उसका एक कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है कि वो उन लोगों के कुछ वेलफेयर, उन लोगों के कुछ वेलबींग के लिए भी करे। तो जो प्रोजेक्ट फुलवाड़ी है दोस्तों, ये लॉन्च किया है मिनिस्ट्री ऑफ कोल के अंतर्गत आने वाली एक कंपनी दोस्तों नेशनल, जिसका नाम है नेशनल नॉर्दर्न कोलफील्ड लिमिटेड, राइट। और दूसरा ऑप्शन एकदम सही है, तो कुछ बताना नहीं है। तो अगर हम बात करते हैं, देखिए मैंने बता दिया आपको, launch by Northern Coalfield Limited, Singrauli based Coal India arm है, under the ministry of coal के अंदर काम करती है। दूसरा स्टेटमेंट है कि अगर हम प्रोजेक्ट फुलवाड़ी के बारे में देखें तो यहाँ पे प्रोजेक्ट फुलवाड़ी सेंटर्स बनाए गए हैं, फुलवाड़ी सेंटर्स बनाए गए हैं जिसका उद्देश्य है कि जो माल नरिश्ड चिल्ड्रन है उन्हें स्पेशल अटेंशन देना है, जिससे उनका जो वेट है, उनका जो फिजिकल और मेंटल प्रोग्रेस हो सके दोस्तों, इसलिए है प्रोजेक्ट फुलवाड़ी। तो इसके अंदर कुछ फुलवारी सेंटर्स बनाए गए हैं जहाँ पे माल नरिश्ड चिल्ड्रंस को दोस्तों उनका फिजिकल मेंटल प्रोग्रेस के लिए काम किया जाता है। क्लियर है। और दोस्तों इसके अलावा टाइमली वेकेशंस प्रोवाइड की जाती है, राइट। और दोस्तों एज अप्रोप्रिएट सेफ टॉयज, खिलौने भी बच्चों को देते हैं, राइट। दोस्तों ये देखिए, ना कि सिर्फ मेंटल फिजिकल वेलबींग बल्कि खिलौने भी दिए जाते हैं, टाइमली वैक्सीनेशन भी दी जाती है फुलवाड़ी सेंटर्स पर। तो याद रखना Northern Coalfield Limited, right, Coal India arm, Singrauli based. चलो भैया नेक्स्ट देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सात आपकी स्क्रीन पर यह रहा, जल्दी से रीड करिए और जल्दी से मुझे बताइए। क्वेश्चन नंबर सेवन आपकी स्क्रीन पर यह रहा। स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स, पहले तो मुझे सिर्फ इतना बताओ, क्या मैंने स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स आपको पढ़ाया है नहीं? सारे वो क्वेश्चन मिलेंगे जो मैं CNA में कराता हूँ। CNA क्या है? आर्टिकल बेस्ड क्लास है, ये आर्टिकल बेस्ड क्लास है और इसी आर्टिकल्स के एमसीक्यूज आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेंगे। दोस्तों अभी क्या है, दो तीन चार सात आठ नौ दस ये जो तारीख है, इनमें सिर्फ मैं आप लोगों को CNA नहीं करवा पा रहा हूँ, इसमें सिर्फ मैंने आपको अभी एमसीक्यूज लगाए हैं, राइट। तो फिर से ग्यारह तारीख से आपका CNA स्टार्ट हो जाएगा। तो स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स अभी रिसेंटली न्यूज़ में रहा है, ये कौन ऑर्गेनाइजेशन इसको रिलीज करता है? दोस्तों मैंने आपको बताया था FSSAI, Food Safety and Standard Authority of India, ये state state food safety index publish करता है, राइट।
Developed by FSSAI, Food Safety and Standard Authority of India. क्या काम है दोस्तों? पांच पैरामीटर्स हैं फूड सेफ्टी के। तो देखता है कि किस हर एक स्टेट की परफॉर्मेंस को एनालिसिस करता है, हर एक स्टेट के परफॉर्मेंस को एनालिसिस करता है, राइट। इसको बोलते हैं दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है ये state food safety index. Parameters क्या क्या हैं? Number one, human resources and institutional data. Number two, compliance, food testing, infrastructure and surveillance, training and capacity building and consumer environment. ये हैं पैरामीटर्स, राइट। चलो ये देखिए दोस्तों, section 153 A of IPC recently news में रही है। क्या है ये सेक्शन 153 ए, बताना है आपको। Section 153 A, it provides exception to husband from marital rape cases if the wife is above 18. Section 153 A ये कहता है क्या? ये कहता है कि भैया यह वैवाहिक बलात्कार के मामलों में पति को अपवाद प्रदान करता है यदि पत्नी की आयु 18 वर्ष से अधिक है। दूसरा ऑप्शन है it prohibits the transboundary movement of living organism from India to other country, मतलब नहीं मूव कर सकते हैं, धारा एक सौ तिरपन ए आईपीसी की। It talks about actions that bring or attempts to bring contempt or hatred towards the government of India. यह उन कार्यों के बारे में बात करता है जो भारत सरकार के प्रति अवमानना या घृणा लाने का प्रयोग करते हैं। चौथा ऑप्शन है it prohibits speech promoting enmity between groups based on religion, race, place of birth. यही है इसका आंसर। धारा एक सौ तिरपन ए आईपीसी की कहती है धर्म, जाति, जन्म स्थान आदि के आधार पर समूहों के बीच शत्रुता को बढ़ावा देने वाले भाषण को प्रतिबंधित करती है। इसको बोलते हैं section 153 A of the IPC. दोस्तों कोई बोल नहीं सकता किसी भी ग्रुप समूह के बारे में और दोस्तों उसके रिलीजन, उसके रेस, उसके प्लेस ऑफ बर्थ के बारे में। तो अगर आप बोलते हो तो आपको, आपके लिए धारा एक सौ तिरपन ए आईपीसी के तहत आपके साथ कार्रवाई की जाएगी। तो याद रखना एक सौ तिरपन ए।
Legal protection against the hate speech in India, section एक सौ तिरपन ए आईपीसी की बता दिया, speech promoting enmity between the groups, religion, race, place of birth. चलो question number nine, sea cucumber news में रहा, याद करो, तस्करी करते हुए पकड़े गए लोग। सी कुकुम्बर की याद है आपको, पढ़ाया था आपको मैंने। तो बताइए सी कुकुम्बर क्या है ये? आप लोगों ने अगर मेरे CNA को देख लिया और ये करंट की क्लासेस देख ली, nobody can beat you in the current affairs. सौ प्रतिशत, शत प्रतिशत गारंटी है मेरी। फील भी हो रहा होगा, अब जो जो बच्चे मेरी क्लास रेगुलर देखते हैं अब उनका करंट पर कमांड भी हो रहा होगा। तो अभी रिसेंटली आपने देखा होगा जो इंडियन कोस्ट गार्ड है, इंडियन कोस्ट गार्ड ने सीज किया लगभग two tons, two tons of sea cucumber. Sea cucumber की अगर हम लोग बात करते हैं तो सी कुकुम्बर एक बैंड मेराइन स्पीसीज है, बैंड मेराइन स्पीसीज है, राइट। तो इनको बैन कर दिया गया था, बैंड मेराइन स्पीसीज है, राइट। और दोस्तों सी कुकुम्बर अगर हम बात करें तो ये कहाँ मिलता है? ज़्यादातर जो गल्फ ऑफ मन्नार है, गल्फ ऑफ मन्नार, जो गल्फ ऑफ मन्नार है, एंड अगर हम लोग बात करें पाल्क बे, दोस्तों पाक बे जो है, पाक बे ये कहाँ है? तमिलनाडु। तो Palk Bay and Gulf of Mannar in Tamil Nadu में अगर हम लोग बात करते हैं तो सी कुकुम्बर देखी जाती हैं। तो पहला ऑप्शन है they act like garbage collectors of ocean world दोस्तों, एंड दे रिसाइकल न्यूट्रिएंट्स। दोस्तों जो सी कुकुम्बर हैं they act like garbage collectors of ocean world and they recycle nutrients. World's first conservation area for sea cucumber is created by Lakshadweep islands. अगर दोस्तों हम लोग बात करते हैं तो ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं इसके, तो आंसर है इसका सी। सी कुकुम्बर के बारे में अगर हम लोग बात करें तो जैसे कि मैंने कहा कि अभी अभी इंडियन कोस्ट गार्ड ने सीज किया है two tons of sea cucumber जो बैंड मेराइन स्पीसीज हैं, Gulf of Mannar and the Palk Bay areas in Tamil Nadu. अगर हम लोग आपके साथ और थोड़ा डिस्कस करें, सी कुकुम्बर क्या है? मराइन इनवर्टिब्रेट्स हैं that live on the sea floor, found generally in tropical region. Invertebrates हैं दोस्तों। स्टेटमेंट पहला सही है, ये इंटीग्रल पार्ट है कोरल रीफ, कोरल इकोसिस्टम का। जैसे लक्षद्वीप की बात आती है, सबसे ज़्यादा कोरल रीफ्स वही हैं।
क्या काम है इनका कि गार्बेज कलेक्टर्स हैं ये दोस्तों। जो भी सी के अंदर गार्बेज होता है इसको कलेक्ट कर लेता है, सी कुकुम्बर कलेक्ट कर लेता है। एंड दे रिसाइकिल न्यूट्रिएंट्स, और दोस्तों इससे क्या है, न्यूट्रिएंट्स पैदा करता है ये। Thus playing an important role in keeping the coral reefs in good condition, मतलब सी पोल्यूशन को रोकता है ये सी कुकुम्बर, राइट। अगर हम लोग स्टेटमेंट टू की बात करें, 2020 में जो लक्षद्वीप आइलैंड है, इसने दोस्तों वर्ल्ड का पहला कंजर्वेशन एरिया सी कुकुम्बर के लिए बनाया था। दुनिया का पहला world first conservation area for sea cucumber. अगर हम भारत में सी कुकुम्बर की बात करें तो ये एंडेंजर्ड स्पीसीज है। इसको वाइल्ड लाइफ स्केड्यूल वन में वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में लिस्टेड कर रखा है। तो अगर आ जाए सी कुकुम्बर क्या है, तो एक एंडेंजर्ड स्पीसीज है, एंडेंजर्ड स्पीसीज है, listed under the schedule one of wild life protection act 1972। बोलो क्लियर है? चलो क्वेश्चन नंबर टेन आपकी स्क्रीन पर यह रहा। सी कोई नेशनल पार्क रिसेंटली न्यूज में रहा है, और ये नेशनल पार्क किस देश में है आपको ये बताना है। सेकोइया, सेकोइया, सीकोइया नेशनल पार्क कहाँ का है और क्यों न्यूज में रहा है ये भी बताना है, बताइए। हम्म, सिकोइया दोस्तों यूएस के कैलिफोर्निया, यूएस के कैलिफोर्निया में अभी देखा गया, राइट। आइए देखते हैं दोस्तों। Two wild fires in California US are burning through Sequoia National Park. दोस्तों कहाँ? सिएरा नेवाडा में, सिएरा नेवाडा, नेवाडा, नेवाडा कह लो, Sierra Nevada that is home to some of the largest trees in the world. दोस्तों अगर हम बात करते हैं कैलिफोर्निया यूएस में एक नेशनल पार्क है जिसका नाम है सेकोइया दोस्तों, और या और वो कहाँ है? सिएरा नेवाडा में। और दोस्तों यहाँ पे लार्जेस्ट ट्रीज है इन द वर्ल्ड के, इस सेकोइया नेशनल पार्क में largest trees in the world, right. अगर हम लोग बात करते हैं among these trees world largest tree popularly known as General Sherman, दोस्तों ये है बहुत इंपॉर्टेंट।
Star mark. तो दोस्तों दुनिया का सबसे लार्जेस्ट ट्री जिसका नाम है general Sherman, general Sherman, right, समझ में आया। और दोस्तों ये सिकोइया नेशनल पार्क में देखने को मिलता है, और सिकोई नेशनल पार्क कह सकते हैं generally Sequoia national park, Sierra Nevada, California, US. यहाँ वर्ल्ड का लार्जेस्ट ट्री देखने को मिलता है। यहाँ पर जर्मन शर्मन की बात, जनरल शर्मन की बात करें तो largest tree in terms of volume, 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 right. As per recent estimate General Sherman is about 2200 years old. सबसे लार्जेस्ट दोस्तों 2200 ईयर ओल्ड का ट्री है ये जनरल शर्मैन। चलो दोस्तों अनअकैडमी पर यहाँ पर एक फॉलो का ऑप्शन आता है ऐप पर। अगर आप में से किसी ने अनअकैडमी ऐप डाउनलोड नहीं करी हो तो करें, और जब आपको फ्री कंटेंट देखना हो अनअकैडमी की ऐप पर फ्री कंटेंट, तो फ्री कंटेंट के लिए दोस्तों एक कोड यूज़ करिएगा आप लोग, B K R ten, Bharat Kumar ten. यहाँ आप सर्च करेंगे दोस्तों तो Bharat Kumar रजक नाम से यहाँ सर्च कर सकते हैं। अगर आपने दोस्तों ये किया तो हमारा देखिए आप लोग ये अपकमिंग क्लासेस और ऑलरेडी जो रिकॉर्डेड क्लासेस हैं वो भी देख सकते हैं आप लोग, राइट। ये हमारी ऐप के स्पेशल फीचर्स हैं, interactive live class, polls for the learners, raise a hand in between the class. यहाँ पे आप यूट्यूब में लिखते हो ए बी, वहाँ लिखना नहीं है, वहाँ सिर्फ बटन दबाना है। वहाँ पे लिखा होगा ए बटन दबा दो, बी बटन दबा दो, तो ये पोल फॉर द लर्नर्स का ऑप्शन है। Never miss a class so that you will get the notification. जैसे आपने मुझे फॉलो कर लिया, जब जब मेरी क्लास होगी you will get the notification. Lecture notes download कर सकते हैं आप पूरी की पूरी पीडीएफ। दोस्तों कभी भी हमारी क्लासेस देख सकते हैं वीडियोस को डाउनलोड करके। नेक्स्ट है द बोटेनिकल, दोस्तों नेक्स्ट है the botanical survey of India in its new publication plant discoveries 2020 has added new tax, uh, species to the country flora, right? Countries के फ्लोरा में इसने एक नई स्पीसीज जोड़ी। Among the new discoveries, one species of the wild banana Musa, Musa pradhani were discovered from. बताओ दोस्तों, बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया भी रिसेंटली एक सर्वे हुआ है। सवाल आपसे पूछ रहा है कि कहाँ पर मूसा प्रा-, प्रधानी, दोस्तों एक वाइल्ड बनाना स्पीसी है जिसका नाम है मूसा, बस आप मूसा याद रखिए। तो कहाँ पर, तो करेक्ट आंसर है दार्जिलिंग।
तो बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया की अगर हम बात करते हैं तो बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने अपना एक नई पब्लिकेशन करा है प्लांट डिस्कवरी 2020। तब यहाँ पर दोस्तों एक क्वेश्चन से ही एक क्वेश्चन मिल गया हमें बहुत इंपॉर्टेंट कि बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने अभी रिसेंटली कौन सी रिपोर्ट पब्लिश करी, तो प्लांट डिस्कवरीज 2020। यह क्वेश्चन आएगा प्लांट डिस्कवरीज 2020 किसने दोस्तों इसको पब्लिकेशन पब्लिश किया, तो बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया। और दोस्तों इसने 267 नई स्पीसीज बताई है कि हमारे फ्लोरा जो है, मतलब हमारे जो प्लांट स्पीसीज हैं, इनमें से दो सौ सड़सठ नई स्पीसीज ऐड हुई हैं, 267 नई स्पीसीज ऐड हुई हैं। इन स्पीसीज में जो 9 न्यू स्पीसीज ऑफ दोस्तों बालसम्स प्लांट का नाम है, 1 species of wild banana, wild banana में मूसा, और ये कहाँ से निकली है, दार्जिलिंग से। तो वाइल्ड जामुन भी दोस्तों, वाइल्ड जामुन ये इसका साइंटिफिक नेम है, फ्रॉम कोयम्बटूर। अगर जामुन का नाम आ जाए वाइल्ड जामुन तो आप लोग क्या कहेंगे, कोयम्बटूर। वाइल्ड बनाना तो Darjeeling, right. And fern species recorded from Kandhamal in Orissa, Kandhamal in Orissa, Kandhamal. दोस्तों बस ये, ये कुछ बातें जो मैं बताता हूँ याद रखना है। मूसा बनाना की एक स्पीसी अगर आ जाएगा, मूसा क्या है, बनाना की स्पीसी, कहाँ, दार्जिलिंग। दोस्तों वाइल्ड जामुन कहाँ, कोयम्बटूर। इसके अलावा फर्न स्पीसीज दोस्तों, राइट, कहाँ, उड़ीसा ना। नेक्स्ट सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, consider the following statements regarding account aggregator framework recently news. Account aggregator पढ़ाया था मैंने, ये क्या है ये अकाउंट एग्रीगेटर? पहला ऑप्शन है account aggregator framework was first announced by the RBI. It provides an institutional framework for seamless sharing of documents digitally between a borrower and a bank for credit access, right? Account aggregator are classified as non-banking financial companies. तो अकाउंट एग्रीगेटर्स को नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज के रूप में कहा गया। दोस्तों मैं बताऊं तो ये अकाउंट एग्रीगेटर तीनों के तीनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं, तो आंसर इज 1, 2 एंड 3।
तो अकाउंट एग्रीगेटर फ्रेमवर्क है, इसको आरबीआई ने घोषणा करी, बिल्कुल सही है। अकाउंट एग्रीगेटर दोस्तों एनबीएफसीज की कैटेगरी में आ रहे हैं, बिल्कुल सही है। It provides an institutional framework for seamless sharing of documents digitally between the borrower and the bank. दोस्तों बोरोवर और बैंक के बीच जो क्रेडिट ले रखा है बोरोवर ने, उसके बारे में इंफॉर्मेशन देगा। तो account aggregator framework first introduce announce by RBI 2016 में दोस्तों, will now be open for users to access account aggregation services. Account aggregation services provides an institutional framework for seamless secure data sharing digitally, right, between let's say a borrower and a bank for credit access. जो अकाउंट एग्रीगेटर नेटवर्क है created instead of dedicating time in collecting information such as scanned copies of bank statement, right, stamped document of from notaries, bank statement, GST return, cash flow, etc. So and then sharing with the lender, right? RBI कहता है कि जो अकाउंट एग्रीगेटर AAS है are new class of NBFCs, account aggregation services provide करेंगी दोस्तों ये। तो AAS में अकाउंट एग्रीगेशन सर्विसेज में क्या है, तो ये जो यूजर होगा वो not required to physically share the hard copies of the document. दोस्तों आपको अपने ये हार्ड कॉपीज नहीं देनी है, और confidential log in detail in document और browse through the different sites for informed inquiries. मतलब अकाउंट एग्रीगेटर सर्विसेज में आपका पूरा सारा फाइनेंशियल डेटा रहेगा। तो data shared by AAS with banks और अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, जिससे आप लोग क्या हो सके, तुरंत की तुरंत आपको फाइनेंशियल हेल्प मिल सके। Moreover the time period for which the institution would have access to the data will be visible to the user, right. चलो, तो अकाउंट एग्रीगेटर में बस इतना याद रखना, एक तरीके की एनबीएफसी बनाई गई है, आरबीआई ने इसको 2016 में लॉन्च किया था और इसका उद्देश्य है कि आपका सारा फाइनेंशियल डेटा केप्ट प्रिजर्व रहे और जब आप बैंक से लोन लेने जाएं तो आपको ये डेटा, आपको कॉपीज ना देना पड़े, ये दो, पासबुक दो, फलाना दो, ढिमाका दो। दोस्तों आपने, मैंने एक दिन पढ़ाया था नीपा वायरस, नीपा वायरस के बारे में पढ़ाया था। तो नीपा वायरस इनमें से कौन सा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है ये बताना है आपको। Fruit bats are natural host for Nipah virus, पहले से ही बता दूं स्टेटमेंट सही है। दोस्तों फल चमगादड़ जो होते हैं फ्रूट बैट्स, यहां से नीपा वायरस निकलता है। Nipah virus can be transmitted to humans from animal and there is no direct human to human transmission, ये स्टेटमेंट गलत है।
दोस्तों there is a direct human to human transmission भी होता है नीपा वायरस का। In infected people it causes acute respiratory illness, fatal encephalitis, बिल्कुल सही है दोस्तों। इसमें रेस्पिरेटरी डिसीजेस होती हैं, राइट, तीव्र श्वसन रोग और घातक एनसीफेलाइटिस भी होता है इसमें। तो ये स्टेटमेंट भी सही है, ये स्टेटमेंट गलत है, तो आंसर होगा सी वन एंड थ्री। देखिए अगर हम लोग, हमने कहा आंसर है सी। दोस्तों डब्ल्यू एच ओ ने कहा कि जूनोटिक इलनेस है, मतलब zoonotic illness transmitted to people from animals, animals से पीपल में आती है। नीपा इन्फेक्शन जो है वो पर्सन टू पर्सन फैलता है थ्रू कंटेमिनेटेड फूड और फ्रॉम पर्सन टू पर्सन। जो फूड कंटेमिनेटेड है वहाँ से नीपा वायरस आ सकता है, या एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति, मतलब कम्युनिकेबल डिसीज है, राइट। डब्ल्यू एच ओ ने इसे जूनोटिक इलनेस कहा है, याद रखना, transmitted from to the people from animal. अगर हम नीपा वायरस की बात करें तो infected people it can cause a range of illness, बहुत सारी जैसे acute respiratory illness and fatal encephalitis, right. ये virus severe disease in animals like as pigs. The virus can also cause a severe disease in animals, in like human के अलावा जो पिग्स हैं, सुअर हैं, उनमें भी ये बहुत बीमारी देखी जाती है। फ्रूट बैट्स जो हैं, ये फ्रूट बैट्स, राइट, यहाँ से देखने को मिलती है। तो नेचुरल होस्ट हैं, डब्ल्यू टी ओ ने कहा नीपा वायरस के फ्रूट बैट्स, याद रखना बस। तो आपको नीपा वायरस जब भी आपके एग्जाम में अगर आ जाए नीपा वायरस, तो नीपा वायरस आ जाए तो फ्रूट बैट याद रखेंगे, फ्रूट बैट, राइट। चलो सिम्टम्स हैं fever, headache, muscle pain, vomiting, sore throat, dizziness दोस्तों चक्कर आना, ड्राउजीनेस, ये सब है, राइट। डब्ल्यू एच ओ ने कहा कि patient with severe infection get encephalitis and seizure. Seizure भी हो सकता है दोस्तों, सीजर समझते हैं, सीजर मतलब फिट्स, जैसे लाइक वो आना, क्या कहेंगे सीजर का मतलब फिट्स आ जाना, फिट्स है ना, और कोमा में जा सकता है इन 24 से 24 घंटे, 48 घंटे के अंदर नीपा वायरस की वजह से। चलो क्वेश्चन नंबर 14 आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन नंबर 14।
Consider the following statements regarding similarities between Nipah virus and COVID nineteen infection. ये लो, दोनों को एक कंपेयर करके सवाल बना दिया। दोस्तों मेरे सवाल देने का आपको यही उद्देश्य है कि आप लोगों की जो करंट है वो बहुत स्ट्रांग हो जाए। तो बताइए दोस्तों, सिमिलैरिटीज बताइए नीपा वायरस और कोविड नाइन्टीन इन्फेक्शन में। पहला है, there is no specific treatment available for Nipah virus infection and only symptomatic treatment is provided like COVID nineteen. Statement सही है दोस्तों, ये नीपा वायरस का कोई भी ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं है। जैसे सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट होता है, सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट मतलब जैसे बुखार आता है, कोविड नाइन्टीन में बुखार की दवाई दी जाती है, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम हो तो रेस्पिरेटरी की प्रॉब्लम दवाई दी जाती है, तो सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट होता है जैसे कोविड नाइन्टीन में होता है। The mortality rate is almost similar for both Nipah virus and COVID nineteen infection. दोस्तों ये गलत है, राइट right? दोस्तों जो मोर्टेलिटी रेट है, मृत्यु दर, इसमें 92% है, बहुत ज़्यादा है, हाई है, इसलिए only statement one is correct, याद रखना। ये देखो, there is no treatment और vaccine available for either people और animal infected with Nipah virus. Animals में बेसिकली कौन, पिग्स, याद रखना। Primary treatment for human is supportive care, बस सपोर्टिव केयर, दैट्स इट। अगर कोविड नाइन्टीन की बात करें तो treatment is provided to manage and reduce symptoms, बस यही करते हैं। सांस नहीं ले पा रहे, ऑक्सीजन लगा दिया, फीवर आ रहा है, हेडेक हो रहा है दोस्तों, उसकी दवाई दे दी। नीपा वायरस इन्फेक्शन जो है उसका मोर्टेलिटी रेट हाई है और दोस्तों 92% है, जैसे कि मैंने कहा था। दोस्तों mortality rate for COVID nineteen cases is not as high as in the Nipah virus, 92% इतना हाई नहीं है इसमें। चलिए क्वेश्चन नंबर 15, question number 15, consider the following statement. Some of the major resources present in the, कह रहा है some of the major resources present in the ocean floor are polymetallic nodules, cobalt rich manganese crust, hydrothermal deposits and gas hydrates. जो ओशन फ्लोर्स पर होते हैं इनमें से ज़्यादातर पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स होते हैं, cobalt cobalt rich manganese crust कह रहा है दोस्तों ये, hydrothermal deposits and gas hydrates.
Among the major resources only polymetallic, uh, polymetallic nodules are found in the in India's exclusive economic zone EEZ में। बताना है which of the following statement is or are incorrect. Incorrect दोस्तों ये बिल्कुल सही करेक्ट स्टेटमेंट है। अगर हम लोग देखते हैं कि जो हमारा ओशन फ्लोर है इसमें पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स पाए जाते हैं, कोबाल्ट रिच मैग्नीज क्रस्ट भी होता है, हाइड्रोथर्मल डिपॉजिट्स होते हैं, गैस हाइड्रेट्स होते हैं, ये सारी चीज़ होती है। लेकिन ईईजेड में जो ये कह रहा है कि एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में जो मेजर रिसोर्सेज हैं वो ओनली, ओनली यहाँ पे वर्ड जोड़ दिया, ओनली मेटालिक नोड्यूल्स हैं। ये स्टेटमेंट दोस्तों गलत है, ये स्टेटमेंट गलत है। हाँ, मेटालिक नोड्यूल्स नहीं है दोस्तों, इसकी जगह गैस हाइड्रेट्स हैं, गैस हाइड्रेट्स याद रखना। भारत का जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है, जो सी एरिया है जहां पर हम लोग प्रोडक्टिव एक्टिविटी कर सकते हैं, इसको ईईजेड बोलते हैं। तो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में भारत के गैस हाइड्रेट्स देखने को मिलते हैं, याद रखना। और अपना पब्लिक कमेंट जरूर करो यार, जिससे मैं बाद में क्या होता कि मैं हमेशा अपने वीडियोस के नीचे कमेंट्स पढ़ता हूँ। जब मैं अपने कमेंट्स पढ़ता हूँ तो बड़ा अच्छा लगता है अगर आप लोग कमेंट करते हो, कोई सजेशन दे सकते हो प्लीज़, और प्रेस कर सकते हो, बनता है यार ना। दोस्तों देखिए, अगर हम लोग बात करते हैं तो इसका इनकरेक्ट स्टेटमेंट सेकंड है, सेकंड स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, है ना। जो मेजर रिसोर्सेज हैं ओशन फ्लोर्स में, पॉलीमेटालिक नॉड्यूल्स मैंने कहा था हैं, कोबाल्ट रिच मैग्नीज क्रस्ट हैं, हाइड्रोथर्मल डिपॉजिट्स हैं, गैस हाइड्रेट्स हैं, राइट। अगर हम लोग बात करते हैं कि only gas hydrates are found in India's exclusive economic zone in mineable quantities, अपन उसको माइन कर सकते हैं in order to 950 trillion cubic metre. Clear है? चलो क्वेश्चन नंबर 16 आपकी स्क्रीन पर ये रहा। ईमानदारी बताइए दोस्तों, आनंद आ रहा है या नहीं आ रहा है, कि एकदम डीप करंट मिल रहा है कि नहीं? तो क्वेश्चन नंबर 16 आपकी स्क्रीन पर ये रहा। Consider the following statement regarding National Institutional Ranking Framework NIRF से संबंधित बताना है। National Institutional Ranking Framework, National Institutional Ranking Framework for Higher Education is released by Union Ministry of Education, ये कह रहा है पहला स्टेटमेंट।
दोस्तों कोई समस्या नहीं है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, करेक्ट स्टेटमेंट बताना है तो यह करेक्ट स्टेटमेंट ही है। तो नेशनल, अबे अबे यार तुम लोग को आंसर दिख गया, नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क जो है for higher education is released by the Union Ministry of Education. सही है, सही है। It ranks only the top 100 educational institutions and universities of India, ये भी सही है। दोस्तों भारत में जो शिक्षा मंत्रालय है, इसके पहला नाम, पहले नाम था MHRD, Ministry of Human Resource and Development. दोस्तों अब उसका नाम हो गया union, Union Ministry of Education. यह रिलीज करता है एक national institutional ranking framework higher education के लिए और टॉप एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन और यूनिवर्सिटीज बताता है। तो अभी इसका सिक्स्थ एडिशन आया है, sixth edition of the national institute institution ranking framework का। कौन सा एडिशन? छठवां, छठवां, right, for higher education released by Union Ministry of Education. अभी अभी सितंबर 9 को देखा गया, 9 सितंबर 2021 में। ओके, जो एनआईआरएफ है ये दोस्तों सिर्फ टॉप 100 इंस्टीट्यूशंस के बारे में बताता है, और दोस्तों वो भी 935 यूनिवर्सिटीज में से। चलो question number 17, in which of the following situation we can say that monsoon has withdrawn from north west India. जो नॉर्थ वेस्ट इंडिया है, नॉर्थ वेस्ट इंडिया ये वाला जो पोर्शन होता है इंडिया का दोस्तों, तो नॉर्थ वेस्ट इंडिया, अगर हम नॉर्थ वेस्ट इंडिया की बात करें, निम्नलिखित में से किस स्थिति में हम कह सकते हैं कि उत्तर पश्चिमी भारत से मानसून वापस आ गया है? बताइए। पहला स्टेटमेंट आप लोगों की स्क्रीन पर यह रहा, if there is cessation of rainfall activity over the area for 3 consecutive days, यदि क्षेत्र में लगातार 3 दिनों तक वर्षा गतिविधि बंद रहती है, राइट, तो भैया मानसून जब आएगा तो वर्षा गतिविधि बंद कैसे रहेगी यार? An anti cyclone wind has form, formed over the lower troposphere and there is considerable reduction in moisture content. बिल्कुल सही है भाई साहब, ये देखो।
अगर मान लो जब नॉर्थ, जब in which of the following we can say that the monsoon is withdrawn from the north west India, जब नॉर्थ वेस्ट इंडिया से मानसून जाता है तो क्या होता है दोस्तों, एंटी साइक्लोनिक विंड चलती है, राइट। और दोस्तों मॉइस्चर कंटेंट भी धीरे धीरे कम होने लगता है। तो आंसर बताना है करेक्ट, तो सेकंड स्टेटमेंट एकदम करेक्ट है। ये देखो दोस्तों, तो आईएमडी ये जो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट कहता है the monsoon withdrawal from north west India takes place if there is cessation of rainfall activity over the area for continuous five days. ये देखो तीन दिन नहीं, अगर लगातार वहां पर पांच दिन बारिश बंद रहे, लगातार पांच दिन बारिश बंद रहे और साथ में दोस्तों जो मॉइस्चर कंटेंट है, अगर हम लोग बात करें जो मॉइस्चर कंटेंट है वो कम होने लगे और एंटी साइक्लोनिक विंड देखने को मिलने लगे। क्लियर? चलो question number 18, consider the following statement regarding the recently announced AUKUS pact. AUKUS दोस्तों, ऑकुस के बारे में आपको मैंने इतना पढ़ाया, ऑकुस के बारे में पढ़ाया, क्वाड के बारे में पढ़ाया, दोस्तों अब नाक नहीं कटानी है मेरी, राइट। तो ऑकुस पैक्ट क्या है? स्टेटमेंट पहला आप लोगों के सामने है ऑकुस पैक्ट से रिलेटेड। तो ये कह रहा है AUKUS is a trilateral security pact between Australia, UK and US. बिल्कुल सही है, सिक्योरिटी पैक्ट है दोस्तों, ये सिक्योरिटी पैक्ट है। दूसरा है द ऑकुस पैक्ट विल, दूसरा the AUKUS pact will facilitate the transfer of nuclear submarine and manufacturing technology among its member countries, बिल्कुल सही है। और दोस्तों जो ऑस्ट्रेलिया है वो यूएस और यूनाइटेड किंगडम की मराइन, न्यूक्लियर मराइंस को एक्वायर कर रहा है। और ये भी एकदम सही है कि ऑकुस पैक्ट के अंतर्गत जो न्यूक्लियर सबमराइन है और manufacturing technology among its member countries के द्वारा फैसिलिटेट ट्रांसफर की जाएंगी। तो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया बहुत एक्ट करेगा। The member of AUKUS countries have declared AUKUS as substitute for Quad. नहीं दोस्तों, ये स्टेटमेंट गलत है, क्वाड एक अलग चीज़ है, राइट। चलो तो इसका स्टेटमेंट अगर हम लोग बात करें ये गलती हो गया, तो सिर्फ वन और टू स्टेटमेंट सही है इसके। अगर हम लोग बात करते हैं ऑकुस एक ट्राइलेटरल सिक्योरिटी पैक्ट है, ऑस्ट्रेलिया है, यूएस है और यहाँ यूनाइटेड किंगडम है। ट्राइलेटरल सिक्योरिटी पैक्ट याद रखना, एक सिक्योरिटी ग्रुपिंग है, ये सिक्योरिटी ग्रुपिंग है ऑकुस, सिक्योरिटी ग्रुपिंग।
राइट। नेक्स्ट देखिए, ऑकुस पैक्ट की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसमें transfer of nuclear submarine, right, between the member countries. ये देखो टेक्नोलॉजी टू ऑस्ट्रेलिया, याद रखना अगर आएगा कि न्यूक्लियर सबमराइन जो है ऑकुस के अंदर वो किसको दी जा रही हैं, तो न्यूक्लियर सबमराइन किसको दी जा रही है दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया को, जैसे ही मैंने आपसे कहा। The first instance of non nuclear nation acquiring such capability, non nuclear nation है दोस्तों Australia. AUKUS is not a substitute for Quad. Quad अलग है, it does not एनको erode the Quad significance. Quad क्या है, क्वाड एक अलग है, significant platform for consultation and coordination border themes of maritime security, free and open trade, health care and ये सब दोस्तों। क्वाड में जापान भी आता है, याद रखना। Quad is not a security arrangement, right. दोस्तों जो मालाबार एक्सरसाइज हुई is not a naval alliance even though the habit of cooperation is geared. Malabar exercise मैंने आपको पढ़ा रखा है। क्वेश्चन नंबर 19 आपकी स्क्रीन पर यह रहा। The latest survey on all India debt and investment survey was conducted by, जो लेटेस्ट सर्वे हुआ on all India debt and investment survey, right. तो all India debt and investment survey किसने कंडक्ट कराया है, आप लोगों को ये जवाब देना है। बिल्कुल सिंपल सा आंसर है यार। All India debt and investment survey NSO ने, नीति आयोग ने, बस यही आंसर है। हटाओ दोस्तों, नीति आयोग ने भी all India debt and investment survey किया, तो अभी अभी नीति आयोग ने किया, ये किसने किया है, नीति, come on come on come on come on come on दोस्तों नीति आयोग ने नहीं, मैं बता दूं आपका एनएसओ ने करा है ये। तो स्टेट, ये यहाँ पे थोड़ा टाइपिंग एरर है, इसका आंसर होना चाहिए ए, एनएसओ, एनएसओ, ए, एनएसओ कर लेना। भाई मैंने आपको पढ़ाया भी था, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस मॉस्पी के अंतर्गत आता है, conducted the latest survey on all India debt and investment survey जनवरी से लेकर दिसंबर 2019 तक, और seventy seventh round of national sample survey. दोस्तों तो एनएसओ ने अभी अभी रिसेंटली एक all India debt and investment survey conduct किया है। इसका उद्देश्य था ये देखना कि debt and investment was to collect the basic quantitative information on the assets and liabilities of the households, right. चलो ये देखना दोस्तों कि जो कोविड नाइन्टीन रहा या मतलब सॉरी मतलब एज ऑन 30 जून 2018 तक लोगों के पास कितने एसेट्स हैं, कितना लायबिलिटीज़ हैं, राइट, ये देखना।
राइट। इस सर्वे ने कहा कि जो कैपिटल एक्सपेंडिचर का अमाउंट है जो लोगों ने किया है एग्रीकल्चरल ईयर अगर हम बात करें 18 से 19 दोस्तों, कहा under different heads like residential buildings, farm businesses and non farm businesses, generally इसके लिए कैपिटल एक्सपेंडिचर हुआ है। चलो आज का दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। Consider the following statement regarding vitamin D. Vitamin D आपको पता है दोस्तों, विटामिन डी आपने बहुत अच्छे से पढ़ रखा है। विटामिन डी की बात करें दोस्तों, डी तो कह रहा है vitamin D is formed in our skin under the influence of ultraviolet B rays that are shot in sunlight. बिल्कुल सही है। सूरज की रोशनी में मिलने वाली अल्ट्रावायलेट बी किरणों के प्रभाव में हमारी त्वचा में विटामिन डी का निर्माण होता है। कहते हैं ना भाई साहब कि विटामिन डी लो धूप में बैठकर, तो पहला स्टेटमेंट सही है। दूसरा, vitamin D controls the absorption of calcium which is essential for the growth and maintenance of bones and muscles. Vitamin D absorb करता है दोस्तों कैल्शियम, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, कोई दो राय नहीं है। थर्ड है vitamin D deficiency can lead to asthma. Yes, vitamin D से अस्थमा होता है, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स होते हैं, डिप्रेशन होता है। दोस्तों आप लोग विटामिन, अगर आपको डिप्रेशन है तो धूप में बैठाया जाता है, राइट, तो asthma, depression, auto immune disorder, ये सब विटामिन डी के कारण होते हैं। तो तीनों के तीनों स्टेटमेंट दोस्तों इसके करेक्ट हैं, तो 1, 2 एंड 3, राइट। तो आप लोग दोस्तों vitamin D UV rays influence UV rays से मिलता है। Vitamin D controls the absorption of calcium like auto immune depression, बता दिया आपको। ये देखिए दोस्तों मिशन 2022, ये बाइलिंगुअल बैच है, ये एक इंग्लिश का बैच है, ये बाइलिंगुअल बैच है, ये एक इंग्लिश का बैच है। ये हमारे इस समय रनिंग बैचेस चल रहे हैं, ये 1 ईयर के बैचेस हैं, ये 2 ईयर के बैचेस हैं। दोस्तों mission all India rank 1 के लिए quality enhancement and answer writing programme start हो रहा है 18 अक्टूबर से। 18 अक्टूबर से दोस्तों पीटी के बाद मेंस एक्सक्लूसिव बैचेस हैं, ये देखिए मेंस एक्सक्लूसिव बैचेस, तो आप लोग do come and join these batches, right. चलो apart of that weekend current affair simplified batch start होगा, वीकेंड current affairs simplified batch. दोस्तों CSE को क्रैक करना हो इंडिया के टॉप एडुकेटर्स के साथ, और दोस्तों ये 29 सितंबर से स्टार्ट हो रहे हैं। तो मिलते हैं दोस्तों अपनी अगली क्लास में, और अगली क्लास होगी फिर से कल। So let's crack it. B K R ten is my code, Unacademy underscore Bharat is my Telegram channel. Let's crack it. जय हिंद।